कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री नरेंद्र कुमार जैन, जिला जज, सेवानिवृत्त, पत्नी पूर्णिमा जैन, पुत्र एवं पुत्रवधू श्री तुषार जैन, श्रीमती नेहा जैन, पौत्रगण सिद्धार्थ एवं आरव, पुत्री एवं दामाद श्रीमती तन्वी, रुचिन गर्ग जैन, दोहित्रियां तनिष्का एवं ऋत्विका।
हे जीव सावधान। बुझ्झः, महावीर स्वामी एक शब्द कहते हैं बुझ। बुझ मतलब बोधित हो जाओ, समझ जाओ। अब तो समझ जाओ, जो जो कुछ करने से आज तक हमारा संसार है वो वो सब करने से हमारा मोक्ष नहीं हो सकता। जो जो कुछ करने से आश्रव बंद है वही सब करने से संबर निजरा नहीं हो सकते। जो जो कुछ करने से आज तक हम सुखी दुखी हैं, वही करने से हम इसी तरह से दुखी सुखी होते रहेंगे। इसका मतलब है कि अब हमें वो कुछ करना चाहिए जो कुछ आज तक नहीं किया। आज तक क्या नहीं किया? बोलो ज्ञानियों। आहार निद्रा भय मैथुनम चा सामान्यमित पशुभी नराणाम। आहार भी किए हैं, भयभीत भी हुए हैं, काम वासना में भी रक्त रहे हैं, परिग्रह भी इकट्ठे किए हैं, और अगर नहीं किया है तो अपने ज्ञान स्वभाव के प्रति समर्पण नहीं किया, तत्व ज्ञान नहीं किया, तत्व निर्णय नहीं किया। जीव निबद्धा ये दे, ये जो आश्रव हैं, ये जो बंध हैं, ये बंधे हुए हैं जीव से। कैसे हैं ये सब? अधोभ हैं। आश्रव अशुचि जड़मयी। अध्रुव का मतलब क्या होता है? दो शब्द हैं इसमें एक जैसे, अध्रुव और अनिच्च। 12 भावना में पहली भावना कौन सी है? पहली भावना कौन सी है जी? अध्रुव है कि अनित्य भावना है? कहीं कहीं लिखा रहता है अध्रुव भावना, कहीं कहीं लिखा रहता है अनित्य भावना, और कहीं कहीं लिखा रहता है अथिर भावना, अस्थिर भावना। मतलब क्या? चारों शब्दों का एक ही अर्थ है। मोटे रूप में तो एक अर्थ कह सकते हैं, लेकिन जब हम सूक्ष्म रूप से विचार करते हैं तो मालूम पड़ता है कि अध्रुव में और अनित्य में अंतर है। जीव निबद्धा, जीव से बंधे हुए हैं आश्रव, कर्म।
जैसे पीपल का पेड़ होता है, पीपल के पेड़ में एक तरह की गोंद, एक तरह की लाख पैदा होती है। लाख एक तरह का गोंद इस टाइप का पैदा होता है। और वो इस तरह से होता है कि धीरे धीरे फैलता जाता है, पकड़ता जाता है और पीपल को खत्म कर देता है, उस पेड़ को खत्म कर देता है। आपने गौर किया हो, कभी कभी ऐसा होता है कि 2-3 पेड़ एक साथ मिल जाते हैं और उसमें एक पेड़ जो ऐसा इतना छल से काम करता है कि बाकी दूसरे पेड़ों को निगल जाता है, अपने रूप कर लेता है, उनका अस्तित्व जैसे खत्म हो जाता है। देखा कभी आपने? हमने बिहार में देखा, रास्ते में चलते वक्त पेड़ था खजूर का, खजरी का, और उसको ऊपर दूसरे पेड़ ने घेरा उसको, और खजरी का पेड़ सूख गया और दूसरा पेड़ आबाद हो गया। इस जीव में, एक इंद्री में भी कितनी कसाय है दूसरे को मारने की, कितना छल है। मतलब है एक इंद्री, दो इंद्री आदि भी जीव हैं और वो भी सभी कसाय वाले हैं, निष्कसाय नहीं है। और पर्याय उनकी ऐसी है कि उस पर्याय में तो वही निर्णय भी नहीं कर सकते हैं कि कसाएं बुरी हैं, वासनाएं बुरी हैं, आश्रव बुरे हैं। ये बद्ध घातक स्वभाव होता है। लाख पीपल में ही पैदा होती है और पीपल को ही खा जाती है। ऐसे ही आश्रव बंध जीव के संयोग से जीव में पैदा हुए हैं और जीव को ही नुकसान पहुंचाते हैं, खा गए। चिंता किसमें पैदा होती है? बोलो मंत्री जी, चिंता किसमें पैदा होती है? हमारे मन में, है ना, हमारे चित्त में। नुकसान किसका करती है? हमारे ही करती है। बोलते भी हैं भाई चिंता कर कर के और सूख गए। आदमी जितनी ज़्यादा चिंता करता है उतना ज़्यादा सूखता जाता है। जो लोग चिंता नहीं करते हैं वो सुखी रहते हैं ना। बाल झड़ गए बोले चिंता करते करते, इतना टेंशन, बाल क्यों झड़ जाते हैं जी? अब उनसे क्यों पूछ रहे हैं आप? एक प्रकृति भी है, लेकिन कभी कभी पापा नाराज हो जाएं और बेटे से कहें कि बेटा कमाते कमाते तुम्हारा फिक्र करते करते हमारे सिर के बाल झड़ गए। घर वालों को कहते हैं कभी कभी कि तुम लोग हमारी कीमत नहीं समझते हो, तुम्हारे लिए इतनी मेहनत करते करते हमारे बाल सफ़ेद हो गए। कहते हैं कि नहीं?
बुजुर्गों की एक एक झुर्री सैकड़ों शिक्षाएं देती है, उनका परिश्रम है, वो अनुभव बोलते हैं। तो ये जो चिंता पैदा हुई, किसमें पैदा हुई? हार्ट अटैक जो आता है ना, अक्सर कर टेंशन तनाव के कारण से जो खून में गाढ़ापन पैदा होता है उसके कारण से आता है। जो ब्लॉकेज पैदा होते हैं उनसे होता है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति सीधा सिंपल जीवन जीता है तो उसको ऐसी समस्याएं नहीं होती। उसी में पैदा हुआ और उसी को मारता है। चिंता उसी में पैदा होती है, उसी को मारती है। वासना उसी में पैदा होती है, उसी व्यक्ति को मारती है। क्रोध किसको मारता है बताइए? लोहे का जलता हुआ गोला उठा करके यदि आप किसी को मारना चाहें, आपको पता है सबसे पहले अपना हाथ जलेगा, उसका कुछ हो ना हो। ऐसे ही क्रोध, मान, माया, लोभ, तृष्णा, लालसा, वासना, इनसे दूसरों का कुछ नुकसान हो ना हो, हम जरूर जलते हैं। बद्ध घातक स्वभाव है हमारा। आत्मा हमारे विकारों से घाता जाता है। और जो व्यक्ति इस बात को समझ जाता है कि मैं चैतन्य घन आत्मा हूँ और ये आश्रवबंध है, पर है, मैं नहीं हूँ, ये अध्रुव हैं। अध्रुव का मतलब क्या हुआ? घटने वाले, बढ़ने वाले। अध्रुव का मतलब आत्मा घटता बढ़ता नहीं है, आत्मा तो आत्मा है, लेकिन आश्रवबंध अनित्य है, कभी है कभी नहीं है, कभी सातारूप है कभी असातारूप है, और अशरण है। आश्रव जब, बंध जब अपनी स्थिति से पूर्ण हो जाता है तो झड़ जाता है, वो इसे रोक नहीं सकता। कर्मों की स्थिति पूरी हो जाती है तो कर्म झड़ जाते हैं और नए नए आश्रव बंध जारी है।
आचार्य जी कहते हैं कि अध्रुव हैं, अनित्य हैं, अशरण हैं, जबकि आत्मा ध्रुव स्वभावी है, नित्य है, शरणभूत है। आश्रव बंध वगैरह जो है, विकारी भाव जो है, वो दुख हैं, दुख के कारण हैं, दुख के फल हैं। आत्मा जो है सुख स्वभाव वाला है, सुख है, सुख के फल को भोगने वाला है। इसलिए आश्रव और आत्मा में भिन्नता समझ करके ऐसी प्रवृत्तियां करिए कि आश्रव से बचे, बंध से बचे। ना दूण निवर्तये तेहिम। जबरदस्ती हम लोग विचलित होते हैं, क्लेशित होते रहते हैं। देखना, खूब शांत है व्यक्ति, लेकिन उसे क्षण भर में उद्वेलित किया जा सकता है एक खराब शब्द बोल करके। किसी व्यक्ति को आप चोर बोल दीजिए, बदमाश बोल दीजिए, कितना क्षोभ पैदा हो जाएगा। किसी को भी निमित्त ना बने कि वो विचलित हो, परेशान हो। खुद इस बात को समझें कि मन वचन काय की अशुभ प्रवृत्तियां बड़ी नुकसानदायक साबित होती हैं। श्रीमान जी थक करके, हार करके, परेशान होकर के दुकान से घर आए और सोचे कि अच्छी बात करेंगे, खाना खाएंगे, विश्राम करेंगे। और जैसे ही भोजन करने बैठे कि श्रीमती जी ने कहा खाना खा लो, इसके बाद कुछ जरूरी बात करना है। अच्छा, वो भी मुस्का करके कहा है तो ठीक भी है कि अच्छी बात, मतलब ही प्रसन्नता से कह रहे हैं तो कोई अच्छी बात होगी। और अगर रूठ करके कहा है तो निवाला नहीं गले के नीचे उतरेगा, खवाएगा, भोजन यूं खत्म हो जाएगा, भूख ही मारी जाएगी कि पता नहीं आज क्या संकट आने वाला है। कल अमुक बात को लेकर के झगड़ा किया और आज पता नहीं और कौन सा विषय आ गया कि खाना खा लो, उसके बाद कुछ जरूरी बात करना है। कौन सी जरूरी बात आ गई, खाना खवाएगा।
ऐसे हम एक दूसरे को संकट में डाल देते हैं, भैया तुझे तो मैं देख लूंगा, हैं? अब वो बेचारा अगर कमजोर होगा तो परेशान हो जाएगा कि भाई ये क्या देख लेंगे, और मजबूत होगा तो कहेगा कि जो देखना सो देख लेना, अब भी देख ले। तो कभी भी चाहे परिवार हो, चाहे समाज हो, और चाहे कोई भी अन्य व्यक्ति क्यों ना हो, प्रवृत्तियां ऐसे करें, मनोवचन काय की चेष्टा ऐसे करें कि ना हम खुद ज़्यादा तंग हों, परेशान हों, और ना कोई दूसरा परेशान हो। क्लेश करने से क्लेश बढ़ते हैं, शांति बढ़ाने से शांति बढ़ती है। अरहंत भगवान वीतरागी हो गए, सिद्ध हो गए। क्यों हो गए, कैसे हो गए? अरे भाई हमारे जैसे ही तो थे कभी। महावीर स्वामी की पिछली पर्यायों की बात करो, आदिनाथ भगवान की पिछली पर्यायों की बात करो, तो बहुत कुछ हमारे जैसे ही तो थे, लेकिन उन्हें एक मार्ग मिला, उन्होंने अपने स्वरूप को समझा और फिर आश्रव का निरोध करते गए, खोटी प्रवृत्तियों से बचते गए, सत प्रवृत्तियों में लगते गए, और वो समय आया कि सारे आश्रव बंध का निरसन करके, संवर निर्जरा करके, सारे दोषों को मिटा करके अरहंत और सिद्ध हो गए। मिटाया जा सकता है। कल तक वह व्यक्ति रात्रि भोजन त्याग करने को तैयार नहीं था। एक दिन हमारा आहार हुआ एक श्रावक के घर में, तो हमने इशारा किया कि भाई कम से कम एक साल का रात्रि का त्याग, भोजन का त्याग करना चाहिए। तो कहता है कर लेंगे। फिर हमने इशारा किया कि भाई, बोलता है कर लेंगे। तो बाजू में एक दूसरा श्रावक कहता है कि कर लेंगे कर लेंगे, बोलते ए बोल कि मैं करता हूं, तो उससे भी बोलता है कर लेंगे। अरे कर लेंगे का पता नहीं है, वर्तमान में बोल कि करता है कि नहीं करता। तो महाराज जी कर लेंगे। तो उसकी पत्नी ने कहा कि अभी कर, महाराज जी का पड़गाहन द्वारा फिर से तेरे घर में होगा, कोई जरूरी थोड़ी है। तो अच्छा महाराज जी आज से रात्रि भोजन का त्याग।
अभी तक टालने की कोशिश में था। कई लोग ना बहुत चतुराई से पेश आते हैं, धीरे से बोलेंगे त्याग है एक दिन का, चुपचाप। कितना त्याग है महाराज जी, पक्का? अरे भाई तेरा मौन थोड़ी है, इसका मतलब क्या होता है? तो भाई इतना राग घटा, ये भी ठीक है। एक साल का त्याग करेंगे, बाजार की वस्तु का त्याग करेंगे, कसाय वृत्तियों का त्याग करेंगे, शालीनता का स्वीकार करेंगे। जीवन में कोई कोई व्यक्ति बहुत आक्रोश और क्रोध वाले होते हैं, लेकिन कभी किसी साधु का संगति पा करके पूरा जीवन बदल जाता है। ऐसा किन्हीं किन्हीं को श्रीमती को अपने पति को देख करके विश्वास नहीं होता कि चातुर्मास के पहले जो थे वही हैं कि दूसरे हैं। अगर वो साधु से जुड़ गए तो प्रवृत्तियां बदल जाती हैं। 8 बजे उठने वाला व्यक्ति 6 बजे उठ करके शुद्धि के जाने के लिए तैयार हो जाता। भगवान का मुंह नहीं देखने वाला आदमी अभिषेक करने को तैयार हो जाता है। और ऐसी सत प्रवृत्तियों से जीवन में पुण्य का अर्जन होता है, पाप का विसर्जन होता है। आत्मार्थियों, इन अवसरों का लाभ लें और श्रेयांसनाथ भगवान के निर्वाण कल्याणक महोत्सव की मंगल बेला। लोग रक्षाबंधन रक्षाबंधन बोलते हैं, मतलब क्या है? अभी 3 दिन बाकी हैं। पूरे देश में बड़े बड़े जिनालयों में मुनियों की आराधना के मंगल आयोजन हो रहे हैं, तैयारियां हो रही हैं। रक्षाबंधन मतलब क्या? रक्षा का बंधन, सूत्र बांधते। जरूर नहीं है कि बहन ही भाई को बांधे, भाई भी बहन को बांधे, साधर्मी साधर्मी को बांधे, मित्र मित्र को बांधे हैं। वो फ्रेंडशिप डे का जो फीता आता है ना, क्या बोलते हैं उसको, बिल्कुल फिजूल है। वात्सल्य दिवस के दिन, श्रेयांसनाथ भगवान के निर्वाण कल्याणक के दिन, 700 मुनिराजों की रक्षा का उपसर्ग निवारण का दिन और विष्णु राम कुमार मुनिराज का वात्सल्य प्रकट करने का दिन, ऐसे मंगलमय दिवस पर एक दूसरे को धागा बांध करके एक दूसरे की रक्षा सुरक्षा और जिन धर्म की प्रभावना का संकल्प करना चाहिए। हर हाल में हम वीतराग जिन शासन की प्रभावना के लिए जुटे रहेंगे। तन रहे चाहे ना रहे, जिन धर्म रहना चाहिए। देवशास्त्र गुरु रहेंगे, जन जन का कल्याण होगा। इस महामंगलकारी धर्म में, जिनवाणी के श्रवण में और शुभ प्रवृत्तियों में अपनी बुद्धि को लगाइए।
जीवन को मंगलमय बनाइए। जय बोलिए 24 तीर्थंकर भगवान की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक थे श्री नरेंद्र कुमार जैन, जिला जज, सेवानिवृत्त, पत्नी पूर्णिमा जैन, पुत्र एवं पुत्रवधू श्री तुषार जैन, श्रीमती नेहा जैन, पौत्रगण सिद्धार्थ एवं आरव, पुत्री एवं दामाद श्रीमती तन्वी, रुचिन गर्ग जैन, दोहित्रियां तनिष्का एवं ऋत्विका।